उसकी एक credibility है, एक विश्वस्नियता है, एक साख है और हम लोग बराबर सजग रहते हैं कि कहीं कोई ऐसा काम हम लोग की तर्फ से न हो कि भारत की राजनीत में crisis of credibility, एक विश्वस्नियता का संकट पैदा हो इपने हमें लक्सन मेनिसेस्टों में भी जो कहते हैं वो करते हैं अच्छा सर चौधा का चुनाव बदलाव का चुनाव कहा गया और आप चुके रक्षा मंतरी हैं उननीस का चुनाव जो था उसको कहा गया कि सर्जिकल स्ट्राइक जैसे मुद्दे काम किये इस बार वो कौन से मुद्दे हैं क्या प्रधान मंतरी मोधी का चेहरा है विकास का यहां तक हमारे प्रधान मंतरी जी का प्रस्ण है प्रधान मंतरी जी की लोक प्रियता अन्पैरलल है इसमें कहीं दो रहे न देश चाहता है कि पुनहुने भारत का प्रधान मंत्री बनना चाहिए और देश इसलिए चाहता है कि लोग जानते है कि अंतररास्टी जगत में भारत का मस्तक इन्होंने उचा किया है हमेरे प्रद्धान मंत्री ने और आगे भी भारत का मस्ता कंता राष्टी जगत में उचा रहे भारत की सेफ पूरी दुनिया में बने अर यह कामेंदी कोई कर सकता है तो भारती जंता पार्टी और उसके नेता मोधी जी ही कर सकते हैं इसले मोधी के परती लोगों का विश्वास है भरोशा अ सर राहूल गांदी प्रेंका गांदी जी दोनों लोग के बारे में चर्चा है यूपी से लड़ सकते हैं चुक्क्त क्यों हो रही है यहां से लड़ना चाहते हो लड़े वारती जंता पार्टी लड़ने को त्यार रहे है इस पार करना रहा है कितना यकीन है क्योंकि पहले और दूसरे फेज में कहा जा रहा है सर कि बहुत नुक्सान कोशित हमारी यह है कि उत्तरप्धिश में एसी सीटों पर तो पहला और दूसरा फेज हुआ उसमें वोटिंग बहुत कम हुई कहा जा रहा है कि वोटर्स में उत्साहा उतना जादा नहीं देखा जा रहा है जो 2014-19 में था यह जो कम वोटिंग परसेंटेज है इसको सिधे-सिधे बीजेपी का नुकसान बताया जा रहा है प्रस्थ नह है क्योंकि वो भी यह मान कर चलना है कि भाई अब भारती जन्ता पार्टी को ही एकदम क्लियर मिजार्टी बंपर मिजार्टी मिल लई है और मोदी यह भारत के प्रधान मंत्री वनेंगे इसलिए जिस उत्साह के साथ आप पोजिशन के जो मत दाता हैं उनको करना चीए है वह नहीं कर पा रहे हैं दो छोड़े सवाल आप ग्रह मंत्री रह चुके हैं एजेंसी इसके दो रुपियों का रोब भारती जन्ता पार्टी पर बहुत गंपीर्टा से विपक्ष्ट है मैं समयता हूं कि यही एजन्सी कुछ गलत करती हैं लोग अदालत की सरण ले शक्त अदालत उनको क्यों नहीं रिलीव दे रही है क्या अदालत हमारे दबाव में है अच्छा सर आखरी सवाल आखों में बार बार धूल यहों कर राजनीत करना इससे बचना चाहिए भी पक्ष को आखरी सवाल नीरा सिंग जी को आपने जिम्मेदारी दे रखी है बीजेपी क परिवार की सब्सकर करते हैं लेकिन यहां के अध्यक्षि हैं आणंद्वेदी यह यह देख ने हैं और प्रबंधन का काम देखने हैं चुनावी परबंधन का मुकेश शर्मा यह सब लोग बिलकर यह लोग काम करना है बहुत शुक्रिया एंडी टीवी से बात करने के लिए रक्षा मंतरी राजना सिंग जी जो तीसरी बार लखनोज सीट से चुनाव मैदान में हैं और लखना उसे माना जाता है बीजेपी की सबसे सेफ सीट है और नामांकन के साथ ही जो रोडशो हुआ वही राजना सिंग जी का प्रचार कहा जा रहा है फिलाल राजना सिंग जी अपनी वेस्ता के बीच में एनी टीवी से बात की इनका बहुत शुक्रिया केमरपसन राज़ गुपता के साथ रनवीर एनी टीवी इंडिया के लिए